C++ programming के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको AccessSpecifiers के बारे में बताऊंगा कि C++ में कितने AccessSpecifiers होते हैं और उनका यूज़ एक्सेसिबिलिटी क्या है प्रोग्राम के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि C++ में three types of access specifier होते हैं। पहला होता है प्राइवेट, सेकंड होता है हमारा प्रोटेक्टेड, उसके बाद हमारा थर्ड नंबर पे आता है public. ये तीन AccessSpecifiers है, आप इन्हें एक्सेस मॉडिफायर भी कह सकते हैं। इन्हीं तीनों AccessSpecifiers का हम अपने प्रोग्राम में यूज़ करते हैं। तो अब मैं एक class बना रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको रियल समझा पाऊंगा कि ये काम कैसे करते हैं। एग्जाम्पल के लिए कंसीडर करिए हमारे पास एक class है, तो यहाँ पे हमारे पास एक प्राइवेट AccessSpecifiers है और एक प्रोटेक्टेड है, और सेम इसी class के लिए हमारे पास एक public AccessSpecifiers भी है। तो ये हमारे पास तीन AccessSpecifiers हैं। तो अब सबसे पहले हम प्राइवेट के बारे में आपको बता रहे हैं। अगर हमारे पास कोई class में डेटा मेंबर है, class के अंदर लिखे गए वेरिएबल को ही हम डेटा मेंबर कहते हैं। तो अगर ये हमारा डेटा मेंबर प्राइवेट है तो इसे कौन-कौन एक्सेस कर सकता है? तो इसके लिए प्राइवेट में दो कंडीशन है। class खुद एक्सेस करेगा, class के मेंबर फंक्शन, जो भी class में मेंबर फंक्शन होंगे वो एक्सेस करेंगे इसे, और सेकंड हमारा जो class के फ्रेंड होंगे वो एक्सेस करेंगे। तो ये फ्रेंड फंक्शन भी हो सकते हैं और class भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या है, अगर एग्जाम्पल के लिए आपके घर में रखा हुआ किसी भी सामान को आप खुद भी एक्सेस कर सकते हैं और आपके थ्रू आपके घर के सामान को आपके फ्रेंड भी एक्सेस कर सकते हैं। तो ये हमारा प्राइवेट जो है वो केवल उसी class के लिए होता है और उस class के फ्रेंड के लिए होता है। अब हम प्रोटेक्टेड के लिए देखते हैं। तो प्रोटेक्टेड में अगर हमारे पास एक डेटा मेंबर है, एग्जाम्पल के लिए इंट ए, ठीक है। प्रोटेक्टेड AccessSpecifiers का जनरली हम इनहेरिटेंस के केस में यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैं इनहेरिटेंस लिख रहा हूँ। तो इनहेरिटेंस में क्या होता है, बेस class और डिराइव class होते हैं हमारे पास। तो अगर आपके पास डेटा मेंबर इंट एग्जाम्पल के लिए अगर बेस class में लिखा गया है तो इसे बेस class के मेंबर फंक्शन तो एक्सेस करेंगे ही, लेकिन जो class इसे इनहेरिट करेगा, जो डिराइव class इनहेरिटेंस के थ्रू इस बेस class को इनहेरिट करेगा, वो class के भी मेंबर फंक्शन इसे एक्सेस कर सकते हैं। तो ये केवल वहीं तक एक्सेसिबल होगा जो class इसको इनहेरिट करेगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आपके फादर के पास कोई प्रॉपर्टी है तो फादर तो एक्सेस करेंगे ही, साथ ही साथ फादर के जो सन है वो भी एक्सेस करेंगे उस प्रॉपर्टी को, बाकी अदर कोई एक्सेस नहीं कर सकता। तो ये हमारा प्रोटेक्टेड AccessSpecifiers हुआ। अब हम public के बारे में जानते हैं क्या होता है। अगर एग्जाम्पल के लिए आपके पास public में कोई डेटा मेंबर है तो इस डेटा मेंबर को आप class के इनसाइड और class के आउटसाइड दोनों जगह से एक्सेस कर सकते हैं। class के इनसाइड के भी मेंबर फ़ंक्शन एक्सेस करेंगे और class के आउटसाइड भी इसे एक्सेस कर सकते हैं। यानी पूरे प्रोग्राम में आप पब्लिक डेटा मेंबर को कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। ये पब्लिक का कोई सिक्योरिटी नहीं होता जो कि प्राइवेट और प्रोटेक्टेड में दिया गया है। तो ये था तीनों AccessSpecifiers के बारे में। आने वाले लेक्चर्स में हम इनका प्रोग्राम बनाएँगे, जहाँ हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि ये कैसे काम करते हैं। वीडियो के एंड में मैं आपको इन तीनों का डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, मतलब डेफिनेशन दे दूँगा कि इनका डेफिनेशन क्या होता है। तो इस वीडियो में इतना ही, आने वाले वीडियो में हम प्रोग्राम बनाएँगे। Thank you friends.